तो गाइस यह मेरे चैनल पे पहला वीडियो है जहाँ पे मैं असाम के पाच ऐसे अमेजिंग प्रेप्स बताने जा रहा हूँ जो शायद ही अपने कभी सुनी हूँ तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो दोस्तो आज तक आपने इंसानों के सुसायट के बारे में सुना था लेकिन आज मैं आपको बर्ट की सुसायट के बारे में बताने जा रहा हूँ दुनिया में कुछ जग़ा Lover's Point Sunrise Point या Sunset Point के नाम से जाने जाते हैं वेसे ही दोस्तों असाम के जटिंगा गाव बर्स सूसाइट पॉर्ण के नाम से जानी जाती है। पिछले सो सालों से लगबग हजारों पंक्षियों की जून्ट एक ही साथ सेफ्टेंबर और अक्टूबर में यहापे मरते हैं। और लोकल्स का तो यह भी मानना है कि कोई बुरी आत्मा उन पंक्षियों की जान ले लेती है। सोचने वाली बात यह है कि साइंटिस्ट का भी अलग अलग विनियन है इस मेटर पे। लेकिन आभी तक उसका एक्ट्वल रिजन किसी को भी नहीं पता। असाम इंडिया की ही नहीं बलकि पुरी दुनिया की लार्जेस्ट बैंबो प्रडूसिंग स्टेट है। जिसके वज़े से असाम को किंग ओफ बैंबो कल्टिवेटर भी कहा जाता है। असाम में पचास से भी ज्यादा तरह की बैंबोस मिलती है। चाइना के बाद इंडिया दुनिया की लार्जेस्ट बैंबो प्रडूसिंग कंट्री है। और इसके पीछे असाम की बहुत बड़ी भूमिका है। इसपाइब ओल इस असाम इस फेमस एस वर्ड़ वाइफ वाइफ बैंबो क्रफ्स लाइफ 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 जो डरावने दुनिया में दिल्चस्पी रखने वाले लोगों के लिए एक खास जगा है। मयंग असाम के मरिगाव डिस्टिक की एक छोटी सी गाव है जो इंडिया का ब्लैक मेजिक कैपिटल है। वहाँ पे लोग अपने विमारियों को ठीक करने के लिए जादूई मंत्र का प्रयूप करते हैं। मयंग की जादूई शक्ति महावारत में भी उल्लेक क्या गया है। एक्चुली हुआ ये था कि पांडफ भीम का पुत्र घटतगच ने यहाँ से जादूई शक्ति का लेकर महावारत में यूद क्या था। और फ्रेंड्स उसके अलावा मयंग का वेज और ओजह अपने जादू का प्रयूप खोई हुई चीजों को धूनने के लिए और त्यूजा प्रेडिक्शन करने के लिए मश्यूर है। Going to its own mysterious history, मयंग is now popular tourist destination for curious travelers and those who fascinated by black magic। असाम की एक दिया को एश्या book of records में दर्ज किया गया है। और फ्रेंड्स ये सुनके अब दंग रहे जाओगे कि ए दुनिया का एक मात्र ऐसा लेंप है जो 1528 में पहली बार महापुरुष मादव्यव द्वारा जलाया गया था। और अब तक 492 यार्ड से जल रहा है। ये दिया जो रहट की धेकिक हुआ बढ़नामगर टेंपल में है। तो फ्रेंड्स आप में आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ एक मिर्ची। तो आप सोचेंगे कि इस मिर्ची में ऐसा क्या है। तो जान लीजिए ये कोई आम मिर्ची ने ही। ये वान ओफ दा होटेस चिली के तोर पर 2007 में गिनेश बूक ओफ वाल रेकोर्ड में शामिल हुआ है। रिसर्चर्स का ये मानना है कि भूठ जोलिखिया और गोस्ट पीपर के नाम से मशूर ये मिर्ची अगर कोई आम इंसान लगबग 1.3 किलो खाता है। then there is every possibility that the person would die।